नमस्ते बच्चों, Bolti Books with Anjali channel पर आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे बाल महाभारत कथा भाग 7 भीम के prashn aur uttar। प्रश्न, दुर्योधन व उसके भाइयों के मन में भीम के प्रति द्वेष भाव क्यों था? उत्तर, हस्तिनापुर में पांचों पांडव व धृतराष्ट्र के 100 पुत्र कौरव साथ रहते थे। खेलकूद हंसी मजाक में सब साथ थे। भीम शरीर से बलशाली था। वह दुर्योधन व उसके भाइयों को तंग करता था। इसी वजह से दुर्योधन व उसके भाई भीम के प्रति द्वेष भाव रखते थे। प्रश्न, सभी बालकों को अस्त्र विद्या किसने सिखाई? उत्तर, कौरवों व पांडवों ने कृपाचार्य से अस्त्र विद्या के साथ-साथ अन्य विद्याएं भी सीख लीं। इसमें पांडव कौरवों से आगे रहते थे। प्रश्न, कौरवों ने आपस में क्या योजना बनाई? उत्तर, कौरवों ने आपस में निश्चय किया कि भीम को गंगा में डुबोकर मार डाला जाए तथा उसके मरने पर युधिष्ठिर अर्जुन को बंदी बना लिया जाए, फिर सारे राज्य पर उनका अधिकार होगा। प्रश्न, कौरव अपनी योजना को कैसे अमल में लाए? उत्तर, दुर्योधन ने जल क्रीड़ा का प्रबंध किया, पांडवों को न्योता दिया। तैरने और खेलने के बाद सभी ने भोजन किया। दुर्योधन ने छल से भीम के भोजन में विष मिला दिया। सभी थककर अपने डेरे में सो गए। भीम विष के कारण डेरे तक न जा सका, गंगा किनारे ही गिर गया। दुर्योधन ने लताओं से उसके हाथ पैर बांधकर गंगा में बहा दिया। चारों भाइयों ने भीम को बहुत खोजा पर नहीं मिला। भीम कैसे वापस आया? उत्तर, निराश होकर दुखी हृदय से चारों भाई महल में लौट आए। दुर्योधन खुश था कि भीम का काम तमाम हो गया है। तभी भीम झूमता झामता वापस आ गया। पांडवों और कुंती ने खुशी से भीम को गले लगा लिया। प्रश्न, कुंती ने विदुर से अकेले में क्या कहा?
उत्तर, कुंती बोली, दुष्ट दुर्योधन चाल चल रहा है। राज्य के लोभ में वह भीम को मार डालना चाहता है। विदुर ने क्या कहा? उत्तर, विदुर ने कहा, तुम्हारा कहना सही है, पर इस बात को अपने तक ही रखो। दुर्योधन की निंदा कदापि न करना, वरना उसका द्वेष और बढ़ जाएगा। प्रश्न, युधिष्ठिर ने भीम को क्या समझाया? उत्तर, युधिष्ठिर ने कहा, भाई भीम, अपने आप को संभालना होगा। इस समय हम भाइयों को एक दूसरे की रक्षा करते हुए बचे रहना होगा। बाल महाभारत कथा भाग सात के प्रश्न उत्तर यहाँ समाप्त होते हैं। अगला भाग है कर्ण। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Take care, bye bye.